Techy Pawan Academy को Subscribe करने के लिए ये बटन दबाएं।
Welcome students, मेरे चैनल Techy Pawan Academy में आपका फिर से स्वागत है। आज हम लेके आए हैं कक्षा 10 अर्थशास्त्र का वैश्वीकरण और भारतीय अर्थव्यवस्था के MCQ। इससे पहले हम कक्षा 10 अर्थशास्त्र के समस्त MCQ वीडियो ला चुके हैं चैप्टर वाइज, और इसके अलावा राजनीति विज्ञान और उसके समस्त चैप्टर भी मेरे चैनल्स पर उपलब्ध हैं। आज हम देखने वाले हैं भारतीय अर्थव्यवस्था, वैश्वीकरण और भारतीय अर्थव्यवस्था के 62 MCQ। इतने सारे MCQ आपको कहीं नहीं देखने को मिलेंगे। 62 MCQ है इस एक चैप्टर के, और इसी के द्वारा हम इस पूरे चैप्टर को समझने की भी कोशिश करेंगे। तो आइए देखते हैं इन्हें।
स्टूडेंट्स, आज हम देखने वाले हैं कक्षा 10 के वैश्वीकरण और भारतीय अर्थव्यवस्था चैप्टर के 62 MCQ। इस चैप्टर से इतने ही MCQ हैं, देखते हैं हम इन्हें। MCQ देखने से पहले मैं आपको एक चीज जरूर बता दूं बच्चों, जिस प्रकार माला मोतियों से बनती है तो MCQ भी मोती हैं। यदि आप MCQ को समझ गए तो आप किसी भी प्रश्न का उत्तर आसानी से कर पाएंगे, क्योंकि हर प्रश्न किसी न किसी MCQ से ही मिलकर बनता है। इसलिए आप इन मोतियों को समझने की कोशिश करें तो अपने आप सारे चैप्टर्स आपको क्लियर हो जाएगा। तो हम बढ़ते हैं आज के पहले प्रश्न की तरफ। प्रश्न 1, वह व्यक्ति जो वस्तु एवं सेवा का उपभोग करता है उसे हम क्या कहते हैं? ऑप्शन है ए वितरक, बी मानव, सी उत्पादक या डी उपभोक्ता। तो सही उत्तर है बच्चों उपभोक्ता। वह व्यक्ति जो वस्तु और सेवा का उपभोग करता है उसे अर्थशास्त्र में उपभोक्ता कहते हैं। प्रश्न 2, वह व्यक्ति जो वस्तु और सेवा का उत्पादन करता है उसे क्या कहते हैं अर्थशास्त्र में? ऑप्शन ए वितरक, ऑप्शन बी मानव, ऑप्शन सी उत्पादक या ऑप्शन डी उपभोक्ता। सही उत्तर है बच्चों ऑप्शन सी उत्पादक। जो वस्तु और सेवा का उत्पादन करता है उसे हम उत्पादक या प्रोड्यूसर कहते हैं, और जो कंज्यूम करता है, उपभोग करता है, उसे हम उपभोक्ता कहते हैं। प्रश्न 3, विनिर्माता को अन्य किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन ए वितरक, ऑप्शन बी मानव, ऑप्शन सी उत्पादक, ऑप्शन डी उपभोक्ता। तो सही उत्तर है उत्पादक। विनिर्माता को ही उत्पादक भी कहते हैं क्योंकि ये विनिर्माण का कार्य करता है।
प्रश्न चार, कुछ ही वर्षों में हमारा बाजार पूर्णतया परिवर्तित हो गया है, इस कथन से आपका क्या अभिप्राय है? ए, वस्तु के विकल्प में वृद्धि हुई है। बी, विश्व की सभी वस्तु हमारे बाजार में उपलब्ध हो गई है। सी, दोनों। डी, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो सही उत्तर है दोनों। कहने का मतलब इस लाइन का अर्थ क्या है कि हमारा बाजार बिल्कुल बदल चुका है कुछ वर्षों में। इसका मतलब है कि हमारे देश में वस्तुओं के विकल्प में भी वृद्धि हुई है और जितनी भी विश्व में वस्तुएं होती हैं वो सब हमारे बाजार में अब उपलब्ध है। प्रश्न पांच, जब एक देश की अर्थव्यवस्था दूसरे देश द्वारा संचालित होती है तो उसे हम क्या कहते हैं? ऑप्शन ए उपनिवेशी अर्थव्यवस्था, ऑप्शन बी औपनिवेशिक अर्थव्यवस्था, ऑप्शन सी कॉलोनियल इकोनॉमी या ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। तो इसका उत्तर है बच्चों उपयुक्त सभी। जैसे भारत की अर्थव्यवस्था आजादी से पहले, स्वतंत्रता से पहले जो हमारी अर्थव्यवस्था था उसे कौन संचालित करता था, कौन सा देश संचालित करता था? ब्रिटेन। तो भारत की अर्थव्यवस्था स्वतंत्रता से पहले कौन सी अर्थव्यवस्था कहलाती थी? उपनिवेशी अर्थव्यवस्था। ठीक है, तो ये औपनिवेशी, औपनिवेशिक, कॉलोनियन तीनों एक ही है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न छह, बहुराष्ट्रीय कंपनी कम से कम कितने देशों में उत्पादन का कार्य करती है? तो सही उत्तर ढूंढिए आप इनमें से। ऑप्शन ए कम से कम एक, कम से कम दो, कम से कम दस या कम से कम पांच। तो सही उत्तर है कम से कम दो। ऐसी कंपनी जो कम से कम दो देशों में उत्पादन का कार्य करे उसे हम बहुराष्ट्रीय कंपनी कहेंगे। प्रश्न सात, ऐसी कंपनी जो एक से अधिक देशों में उत्पादन पर नियंत्रण अथवा स्वामित्व रखती है उसे हम क्या कहेंगे? ऑप्शन ए बहुराष्ट्रीय company, option B multinational company, option C MNC या ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। तो इसका सही उत्तर है उपयुक्त सभी। ये बहुराष्ट्रीय कंपनी को ही बच्चों इंग्लिश में मल्टीनेशनल कंपनी या एमएनसी कहते हैं। ठीक है, प्रश्न आठ, ऐसी कंपनी जो केवल भारत में उत्पादन का कार्य करती है, ध्यान देना, ऐसी कंपनी जो केवल भारत में उत्पादन का कार्य करती है और विश्व में अपना माल निर्यात करती है, क्या ऐसी कंपनी को आप बहुराष्ट्रीय कंपनी कह सकते हैं? हाँ या नहीं? तो दोनों में से उत्तर कौन सा है? सही उत्तर है नहीं। ऐसी कोई भी कंपनी जो केवल किसी एक देश में उत्पादन का कार्य कर रही है और वहां से वो दूसरे देशों में अपना माल निर्यात कर रही है। निर्यात का मतलब जब एक देश दूसरे देश को माल बेचता है तो उसे हम क्या कहते हैं? निर्यात। निर्यात करती है तो उसे हम बहुराष्ट्रीय कंपनी नहीं कहेंगे। बहुराष्ट्रीय कंपनी तो उसे कहेंगे जिसका एक से अधिक देशों में क्या हो, प्रोडक्शन हो, ठीक है ना। प्रश्न नौ, बहुराष्ट्रीय कंपनी ऐसे प्रदेशों में कार्यालय तथा उत्पादन के लिए कारखाने स्थापित करती है जहां ऑप्शन ए अधिक लाभ हो, ऑप्शन बी सस्ते संसाधन हो, ऑप्शन सी उत्पादन लागत कम हो, या ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। तो सही उत्तर है इसका उपयुक्त सभी। कोई भी बड़ी कंपनी, बहुराष्ट्रीय कंपनी सबसे बड़ी कंपनी होती है और ये कहां क्या क्यों करती है ये प्रोडक्शन? ताकि इनको लाभ ज्यादा हो और उनको सस्ते संसाधन मिल जाए, श्रम, भूमि, पूंजी, ये सब सस्ते मिल जाए उनको, है ना। उत्पादन लागत भी उनकी क्या हो, कम, ताकि उनको लाभ अधिक हो जाए। तो ये उपयुक्त सभी है, सही इसका आंसर। प्रश्न दस, बहुराष्ट्रीय कंपनी वैश्विक स्तर पर वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन कर रही है जिससे उत्पादन प्रक्रिया किस ढंग से संगठित हुई है, सरल अथवा जटिल? ऑप्शन चुनिए, सरल अथवा जटिल। दोनों में सही उत्तर है बच्चों जटिल। बहुराष्ट्रीय कंपनी वैश्विक स्तर पर वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन कर रही है जिससे उत्पादन प्रक्रिया जटिल ढंग से संगठित हुई है, ठीक है। प्रश्न ग्यारह, बहुराष्ट्रीय कंपनी ऐसे प्रदेशों में कार्यालय तथा उत्पादन के लिए कारखाने स्थापित करती है जहां ऑप्शन ए कम लागत पर अकुशल श्रमिक मिले, ऑप्शन बी कम लागत पर कुशल श्रमिक मिले, ऑप्शन सी बाजार से निकटता हो, और ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। तो सही उत्तर है उपयुक्त सभी। आप देख सकते हैं कि बहुराष्ट्रीय कंपनी कहां कार्यालय खोलेगी अपना, जहां कम लागत पर उसे अकुशल श्रमिक। अच्छा ये ध्यान दें, अकुशल श्रमिक और कुशल श्रमिक क्या होते हैं बच्चों? अकुशल श्रमिक जिन्हें काम करना बिल्कुल भी नहीं आता है, जिन्होंने कोई प्रशिक्षण नहीं लिया हुआ है, जैसे मजदूर लोग। कुशल श्रमिक उसे कहते हैं जिन्होंने कोई ट्रेनिंग ले रखी है किसी कार्य की। तो दोनों में ये अंतर होता है, ठीक है। तो ये तीनों ही विशेषता पाई जाती है जहां पे बहुराष्ट्रीय कंपनी अपने कार्यालय खोलती है। आगे बढ़ते हैं। प्रश्न बारह, इसमें से कौन सी परिसंपत्ति नहीं है? ऑप्शन ए भूमि, ऑप्शन बी भवन, ऑप्शन सी मशीन, ऑप्शन डी श्रम। तो सही उत्तर है श्रम। श्रम को परिसंपत्ति नहीं माना जाता है। भूमि, भवन और मशीन ये तीनों परिसंपत्ति असेट्स कहलाती है। अगर आपको असेट्स के बारे में और जानना हो, परिसंपत्ति और जाननी हो, तो आप मेरे चैनल पे परिसंपत्ति लिखकर टाइप करें, वो आपको आंसर मिल जाएगा, वहां वीडियो मिल जाएगा। प्रश्न तेरह, परिसंपत्ति की खरीद पर किए गए खर्च को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए निवेश, ऑप्शन बी पूंजी, ऑप्शन सी मुद्रा, ऑप्शन डी श्रम। तो सही उत्तर है बच्चों निवेश। परिसंपत्ति की खरीद पर जो हम पैसा खर्च करते हैं उसे हम निवेश के रूप में जानते हैं। प्रश्न चौदह, विदेशी लोगों या बहुराष्ट्रीय कंपनी के द्वारा किए गए निवेश को हम क्या कहते हैं? ऑप्शन ए निवेश, ऑप्शन बी विदेशी निवेश, ऑप्शन सी आयात और ऑप्शन डी निर्यात। तो सही उत्तर है विदेशी निवेश। जब विदेशी लोगों के द्वारा या बहुराष्ट्रीय कंपनियों के द्वारा निवेश किया जाता है तो ऐसे निवेश को हम विदेशी निवेश कहते हैं। प्रश्न पंद्रह, कोई भी निवेश क्यों किया जाता है? ऑप्शन ए ब्याज के लिए, ऑप्शन बी मजदूरी के लिए, ऑप्शन सी लाभ के लिए या ऑप्शन डी लागत के लिए। तो सही उत्तर है लाभ के लिए। कोई भी हम इन्वेस्टमेंट क्यों करते हैं, पैसा क्यों लगाते हैं हम किसी में? ताकि हमें प्रॉफिट प्राप्त हो, लाभ प्राप्त हो। प्रश्न सोलह, क्या बहुराष्ट्रीय कंपनी घरेलू कंपनी के साथ मिलकर संयुक्त रूप से उत्पादन कर सकती है? ऑप्शन ए हाँ, ऑप्शन बी नहीं। तो सही उत्तर है बच्चों हाँ, कोई भी बहुराष्ट्रीय कंपनी भारत की घरेलू कंपनी के साथ मिलकर प्रोडक्शन का कार्य कर सकती है। आपने भी देखा होगा कई विदेशी कंपनियों ने भारत की कंपनियों के साथ मिलकर गठजोड़ कर लिया है, संगठन बना लिया है और वो प्रोडक्शन का कार्य करते हैं। प्रश्न सत्रह, जब बहुराष्ट्रीय कंपनी घरेलू कंपनी के साथ मिलकर संयुक्त रूप से उत्पादन करती है तो उससे घरेलू कंपनी को क्या लाभ होते हैं? ऑप्शन ए निवेश के लिए अतिरिक्त पूंजी प्राप्त होती है, ऑप्शन बी नई टेक्नोलॉजी प्राप्त होती है, ऑप्शन सी उत्पादन लागत घटती है और ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। तो सही उत्तर है बच्चों उपयुक्त सभी। कोई भी बहुराष्ट्रीय कंपनी जब भारत की घरेलू कंपनी, घरेलू कंपनी मतलब हमारे देश की कंपनी, तो घरेलू कंपनी के साथ मिलकर प्रोडक्शन का कार्य करती है, उत्पादन का कार्य करती है, तो निवेश के लिए अतिरिक्त पूंजी प्राप्त होती है। कोई विदेशी कंपनी आएगी तो वो क्या लाएगी? पूंजी लाएगी, अपने साथ पैसा लाएगी, टेक्नोलॉजी भी लाएगी, ठीक है। और पूंजी और पैसा और टेक्नोलॉजी आएगी तो उससे क्या होगा? उत्पादन की लागत जो है, चीज बनाने की जो लागत है, कॉस्ट है, वो क्या हो जाएगी? घट जाएगी। तो ये तीनों सही है।
प्रश्न 18, यह चित्र किसको दर्शाता है? यह बेंगलुरु स्थित एक कॉल सेंटर है जो पर्याप्त दूरसंचार सुविधाओं और इंटरनेट में सुसज्जित है। यह विदेशी ग्राहकों को सूचना एवं मदद उपलब्ध कराता है। ये आपके NCERT का चित्र है। ऑप्शन ए साइबर कैफे का चित्र है ये, ऑप्शन बी इंटरनेट कैफे का चित्र है ये, या ऑप्शन सी चैटिंग कंपनी का, या ऑप्शन डी बहुराष्ट्रीय कंपनी का। तो सही उत्तर है बच्चों बहुराष्ट्रीय कंपनी का। ये एक कॉल सेंटर है जो एक बहुराष्ट्रीय कंपनी को सेवाएं प्रदान कर रहा है और बहुराष्ट्रीय कंपनी के द्वारा संचालित है। जैसे मान लो ये हमारी इंफोसिस कंपनी हो सकती है या कोई भी ऐसी कंपनी जिसके एक से अधिक देशों में प्रोडक्शन का कार्य हो, उत्पादन या सेवा दोनों ही काउंट होते हैं। प्रश्न 19, निम्न में से कौन सी बहुराष्ट्रीय कंपनी नहीं है? Option A Cargill foods, option B Ford Motors, option C Mahindra and Mahindra और ऑप्शन डी इनालसा। तो सही उत्तर है इनालसा एक बहुराष्ट्रीय कंपनी नहीं है, वर्तमान में नहीं है, भविष्य में मैं नहीं जानता हूं बेटा। आप ध्यान रखें, जब भी अर्थशास्त्र पढ़े तो कुछ चीजें बदल जाती हैं अर्थशास्त्र में, तो हमेशा वर्तमान के अनुसार कार्य करें। प्रश्न 20, करगिल फूड्स ने किस भारतीय कंपनी को खरीद लिया है? Option A Parakh foods, B Domino foods, C Swiggy foods या डी नाबार्ड। सही उत्तर है परख फूड्स। करगिल फूड्स ने किस कंपनी को खरीदा था भारत की? परख फूड्स को। प्रश्न 21, विश्व की सबसे बड़ी मोटर गाड़ी निर्माता कंपनी कौन सी है? Option A Tata, option B Ford Motors, option C Maruti, option D Mahindra and Mahindra. तो सही उत्तर है बी फोर्ड मोटर्स विश्व की सबसे बड़ी मोटर गाड़ी निर्माता कंपनी है। प्रश्न 22, फोर्ड मोटर्स भारत में व्यापार के लिए कब आई थी? 2015 में, 2005 में, उन्नीस सौ पचानवे में या उन्नीस सौ पिचासी में? तो सही उत्तर है बच्चों उन्नीस सौ पचानवे। फोर्ड मोटर्स भारत में व्यापार के लिए उन्नीस सौ पचानवे में आई थी। प्रश्न 23, फोर्ड मोटर्स ने भारत में व्यापार के लिए प्रारंभ में कितना निवेश किया था, इन्वेस्टमेंट कितना किया था, कितना पैसा लगाया था? ऑप्शन ए सैतालीस सौ करोड़, सैंतीस सौ करोड़, सत्ताईस सौ करोड़, सत्रह सौ करोड़। तो चारों ऑप्शन में से सही आंसर है सत्रह सौ करोड़। फोर्ड मोटर्स ने भारत में जब व्यापार करने आई थी तो प्रारंभ में इसने सत्रह सौ करोड़ रुपए भारत में निवेश किए थे।
प्रश्न चौबीस, ईस्ट इंडिया कंपनी भारत क्यों आई थी? ऑप्शन ए, व्यापारिक हितों के कारण, बी, सामाजिक हितों के कारण, सी, राजनीतिक हितों के कारण या डी, कल्याणकारी हितों के कारण। तो सही उत्तर है व्यापारिक हितों के कारण। ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत आने का कारण एक ही था, वो व्यापार में लाभ कमाना चाहती थी, इसलिए वो कंपनी भारत आई थी। प्रश्न 25, जब एक देश दूसरे देश को वस्तुएं बेचता है तो उसे हम क्या कहते हैं? ए निर्यात, बी आयात, सी निवेश या डी विदेशी निवेश। तो सही उत्तर है निर्यात। जब कोई भी देश दूसरे देश को वस्तुएं बेचता है तो उसे हम निर्यात कहते हैं। प्रश्न 26, जब एक देश दूसरे देश से वस्तुएं खरीदता है तो उसे हम क्या कहेंगे? ऑप्शन ए निर्यात, बी आयात, सी निवेश या डी विदेशी निवेश। तो सही उत्तर बच्चों आयात। आयात का मतलब आना, कहने का मतलब जब भारत मान लीजिए विदेशों से कोई चीज खरीदेगा तो उसे हम क्या कहेंगे? आयात। प्रश्न 27, दो या दो से अधिक देशों के मध्य होने वाला आयात एवं निर्यात क्या कहलाता है? ऑप्शन ए आयात व्यापार, ऑप्शन बी विदेशी व्यापार, ऑप्शन सी व्यापार या ऑप्शन डी निर्यात व्यापार। तो सही उत्तर है बच्चों विदेशी व्यापार। जब दो देशों के मध्य आयात और निर्यात होता है तो उसे हम विदेशी व्यापार के नाम से जानते हैं। प्रश्न 28, विभिन्न देशों के बाजारों को जोड़ने या एकीकरण में कौन सहायक है? ए विदेशी व्यापार, बी संस्कृति, सी अभिनेता, डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो सही उत्तर है विदेशी व्यापार। विदेशी व्यापार ही विभिन्न देशों के बाजारों को जोड़ने का या एकीकरण का काम करता है। प्रश्न उनतीस, विभिन्न देशों के बीच परस्पर संबंध और तीव्र एकीकरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए व्यापार, ऑप्शन बी विदेशी व्यापार, ऑप्शन सी वैश्वीकरण और ऑप्शन डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो सही उत्तर बच्चों वैश्वीकरण। विभिन्न देशों के बीच परस्पर संबंध और तीव्र एकीकरण की प्रक्रिया को ही हम वैश्वीकरण या Globalisation के नाम से जानते हैं। प्रश्न तीस, एक देश की अर्थव्यवस्था को अन्य देशों की अर्थव्यवस्था के साथ जोड़ने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? ऑप्शन ए व्यापार एकीकरण, बी विदेशी व्यापार, सी वैश्वीकरण और डी आर्थिक एकीकरण। तो सही उत्तर है वैश्वीकरण। वैश्वीकरण के अंतर्गत एक देश की अर्थव्यवस्था को शेष विश्व यानी अन्य देशों की अर्थव्यवस्थाओं के साथ जोड़ने का कार्य किया जाता है।
प्रश्न इकतीस, वैश्वीकरण को संभव बनाने वाले कौन से हैं? पहला, सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी में तीव्र उन्नति। दूसरा, व्यापार और निवेश नीतियों का उदारीकरण। तीसरा डब्ल्यूटीओ जैसे अंतर्राष्ट्रीय संगठनों का दबाव। चौथा, परिवहन प्रौद्योगिकी में तीव्र उन्नति। तो कौन सा कारण है? ए, केवल एक दो तीन सही, बी, केवल दो तीन चार सही, सी, केवल एक तीन चार सही और डी, सभी सही। तो सही उत्तर है बच्चों सभी सही। वैश्वीकरण, खास तौर से भारत में वैश्वीकरण को संभव बनाने वाले कारक कौन से हैं? सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी का तीव्र विकास हुआ है। भारत में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सेक्टर में इंटरनेट आपने देखा होगा बहुत ज्यादा तेज गति से बढ़ा है, तो इससे हमारा वैश्वीकरण संभव हुआ है। व्यापार और निवेश नीतियों में उदारीकरण हुआ है, जिससे भी वैश्वीकरण संभव हुआ है। डब्ल्यूटीओ जैसे अंतर्राष्ट्रीय संगठनों ने क्या है, भारत पर दबाव भी डाला। उन्नीस सौ इक्यानवे में जब हम आगे देखेंगे इस प्रश्न को तब आया ये, तो उन, उनके दबाव के कारण भी वैश्वीकरण को हमारे यहाँ सफलता मिली और परिवहन का विकास हुआ, उससे भी वैश्वीकरण को संभव सफलता मिली। यही सब कारक हैं वैश्वीकरण को संभव बनाने वाले कारक। प्रश्न बत्तीस, आयात पर कर किसका उदाहरण है? ए मार्गरोधक, बी व्यापार अवरोधक, सी व्यापार वृद्धि, डी कोई नहीं। तो सही उत्तर है व्यापार अवरोधक। आयात पर जो कर लगाया जाता है उसे व्यापार अवरोधक कहते हैं। प्रश्न तैंतीस, सरकार व्यापार अवरोधक का प्रयोग किस लिए करती है? ए केवल विदेशी व्यापार में वृद्धि के लिए, केवल विदेशी व्यापार में कमी के लिए, सी उपयुक्त दोनों के लिए, या डी कोई नहीं। तो सही उत्तर है उपयुक्त दोनों के लिए। कुछ बच्चे भ्रम में आ जाते हैं कि व्यापार अवरोधक का मतलब है कि सरकार टैक्स लगा देगी बस चीज को, उसको प्रोडक्शन को रोकने के लिए, उसके लिए आयात को रोकने के लिए, लेकिन ऐसा नहीं है बच्चों। व्यापार अवरोधक का प्रयोग व्यापार में वृद्धि के लिए भी किया जाता है और कमी के लिए भी किया जाता है। अगर व्यापार में वृद्धि करनी हो तो व्यापार अवरोधक को कम कर दिया जाता है और व्यापार में कमी करनी हो तो व्यापार अवरोधक को बढ़ा दिया जाता है, यानी टैक्सेस में वृद्धि कर दी जाती है। प्रश्न चौंतीस, स्वतंत्रता के बाद भारत सरकार ने विदेशी व्यापार एवं विदेशी निवेश पर प्रतिबंध क्यों लगा रखा था? ऑप्शन ए, देश के उत्पादकों को विदेशी प्रतिस्पर्धा से संरक्षण देने के लिए, बी, विदेशी उत्पादकों को घरेलू प्रतिस्पर्धा से संरक्षण देने हेतु, सी, देश के उत्पादकों को देशी प्रतिस्पर्धा से संरक्षण देने हेतु, या डी कोई नहीं। तो सही उत्तर है बच्चों ए, देश के उत्पादकों को, जो भारत में प्रोड्यूसर्स हैं, जो उत्पादन का कार्य करते हैं, उद्योग धंधे हैं, उनको विदेशी प्रतिस्पर्धा से, जो विदेशी लोगों की कंपटीशन है, उससे संरक्षण देने के लिए भारत में क्या किया गया था? विदेशी व्यापार एवं विदेशी निवेश पर प्रतिबंध लगा रखा था स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद। प्रश्न 35, 1950 से 60 के दशक में भारत ने किस चीज के आयात की अनुमति दे रखी थी? ए केवल मशीनरी, बी केवल उर्वरक, सी केवल पेट्रोलियम, डी उपयुक्त सभी। तो सही उत्तर है उपयुक्त सभी। 1950 से 60 के दशक में भारत ने मशीनों के भी आयात की अनुमति दे रखी थी, उर्वरक के आयात की अनुमति भी दे रखी थी और पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के आयात की अनुमति भी दे रखी थी। प्रश्न 36, सभी विकसित देशों ने विकास के प्रारंभिक चरणों में घरेलू उत्पादकों को संरक्षण प्रदान किया था। ये असत्य है अथवा सत्य? तो सही उत्तर है बच्चों सत्य है ये कथन। कोई भी विकसित देश हो, कोई भी विकसित देश ही नहीं, दुनिया का कोई भी देश हो, जब उसने विकास करना प्रारंभ किया तो उसने सबसे पहले अपने उत्पादकों को, जो घरेलू उत्पादक हैं, उस देश के जो प्रोड्यूसर्स हैं, जो उसके उद्योग धंधे हैं, उसको उसने संरक्षण प्रदान किया। जैसे एक माता अपने बच्चे को, शिशु को संरक्षण प्रदान करती है, क्योंकि वो शिशु होता है, छोटा होता है, अगर उसे माता संभाल कर नहीं रखेगी तो वो किसी और के संपर्क में आएगा तो बीमार हो जाएगा। तो वैसे ही अगर देश अपने उत्पादकों को अगर संभाल के नहीं रखेगा तो वो कंपटीशन नहीं कर पाएंगे और मर जाएंगे। तो ऐसे में सभी देश अपने छोटे उत्पादकों को संरक्षण देने के लिए ये कार्य करते थे और आज भी करते हैं और कल भी करते ही रहेंगे। प्रश्न 37, भारत में आर्थिक सुधार कब प्रारंभ हुए? ऑप्शन ए 1981, बी 1991, सी 2001 या डी 2011। तो सही उत्तर है 1991। भारत में आर्थिक सुधार उन्नीस सौ इक्यानवे से प्रारंभ हुए हैं और बहुत भयंकर आर्थिक सुधार थे, बहुत बड़े लेवल के आर्थिक सुधार थे। हम इनकी चर्चा भी और करेंगे थोड़ा। प्रश्न 38, भारत में विदेशी व्यापार और विदेशी निवेश पर से अवरोधों को हटाने की प्रक्रिया कब प्रारंभ हुई बताइए? ए उन्नीस सौ इक्यासी, बी उन्नीस सौ इक्यानवे, सी 2001 और डी 2011। तो सही उत्तर है उन्नीस सौ इक्यानवे।
भारत में जो आर्थिक सुधार प्रारंभ हुए हैं बच्चों, वो उन्नीस सौ इक्यानवे से प्रारंभ हुए हैं और विदेशी व्यापार में भी हमने उन्नीस सौ इक्यानवे से वृद्धि की है और विदेशी निवेश पर भी हमने जितने भी अवरोध थे उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले भारत विदेशी निवेश के लिए एक सही जगह नहीं था, क्योंकि भारत सरकार ने बहुत सारे प्रकार के बैन लगा रखे थे अर्थव्यवस्था पे, जिसके कारण विदेशी कंपनियां भारत में निवेश नहीं कर पा रही थी। लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे में जब नई आर्थिक नीति आई तो अवरोधों को हटा लिया गया और यही आर्थिक सुधारीकरण यहां से प्रारंभ होता है हमारे देश में। प्रश्न उनतालीस, सरकार द्वारा अवरोधों अथवा प्रतिबंधों को हटाने की प्रक्रिया को किस नाम से जाना जाता है? ए उदारीकरण, बी निजीकरण, सी वैश्वीकरण और डी व्यापारीकरण। तो सही उत्तर है उदारीकरण। सरकार व्यापार पे से जो अवरोध और प्रतिबंधों को हटाती है उस प्रक्रिया को हम उदारीकरण कहते हैं। प्रश्न चालीस, सरकार आयात होने वाली वस्तुओं की संख्या सीमित करती है तो उसे क्या कहेंगे? Option A import quotas, B अभ्यंश, सी कोटा या डी उपयुक्त सभी। तो उत्तर है बच्चों उपयुक्त सभी। ये तीनों एक ही चीज है, अभ्यंश को ही कोटा कहते हैं या इंग्लिश में इंपोर्ट कोटास कहते हैं। इसमें क्या किया जाता है, वस्तुओं की संख्या को सीमित कर दिया जाता है कि भारत में एक हजार आईफोन आएंगे तो इससे ज्यादा कितनी भी प्राइस दो आप, लेकिन एक हजार से ज्यादा आईफोन नहीं आ पाएंगे। इसे कहते हैं वस्तुओं की संख्या सीमित करना और इसे ही कोटा कहा जाता है। प्रश्न इकतालीस, सरकार आयातित वस्तुओं को रोकने के लिए कौन से उपाय अपना सकती है? ए आयात कर लगा सकती है, बी अभ्यंश लगा सकती है, सी कोटा निर्धारित कर सकती है या डी उपयुक्त सभी। तो उत्तर है उपयुक्त सभी। सरकार जो वस्तु विदेश से आ रही है उस पर टैक्स लगा सकती है, जिसे हम आयात कर कहते हैं। सरकार अभ्यंश लगा सकती है, अभ्यंश और कोटा एक ही चीज है, इसका मतलब है आयात की जाने वाली वस्तुओं की संख्या को तय कर देना। कि जैसे मैंने अभी भी बताया, भारत ने कह दिया कि एक हजार से ज्यादा आईफोन नहीं आएंगे, तो अब आप भले ही उसकी कीमत कितनी भी देने के लिए तैयार हो भारतीय उपभोक्ता, लेकिन वो एक हजार से ज्यादा भारत में आयात नहीं किए जा सकते। इसे ही कहते हैं अभ्यंश या कोटा। प्रश्न बयालीस, डब्ल्यूटीओ की फुल फॉर्म बताइए। A World Trade Organisation, B War Trade Organisation, C World Tiger Organisation या C Wild Trade World Trade Organisation. तो सही उत्तर है बच्चों वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यूटीओ की फुल फॉर्म है, जिसे हिंदी में हम विश्व व्यापार संगठन के नाम से जानते हैं।
प्रश्न तैयलीस, किसका उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को बढ़ाना है? ए आईएलओ का, बी डब्ल्यूटीओ का, सी आईएमएफ का या डी डब्ल्यूबी का? तो सही उत्तर है डब्ल्यूटीओ, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, विश्व व्यापार संगठन का उद्देश्य है विश्व में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को बढ़ाना है। प्रश्न चौवालीस, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के नियमों को कौन निर्धारित करता है? A ILO, B WTO, C IMF या डी डब्ल्यूबी? तो सही उत्तर है अगेन डब्ल्यूटीओ। विश्व व्यापार संगठन ही अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के नियमों को बनाता है और निर्धारित करता है और उसके मॉनिटरिंग करता है। प्रश्न 45, विश्व व्यापार संगठन के कितने सदस्य हैं? ए एक सौ चौवन, बी दो सौ चौहत्तर, सी एक सौ चौसठ, डी दो सौ चौरासी। सही उत्तर है एक सौ चौसठ। डब्ल्यूटीओ में एक सौ चौसठ सदस्य देश हैं वर्तमान में। प्रश्न 46, मुक्त व्यापार या स्वतंत्र व्यापार के तहत दो अथवा दो से अधिक देशों के बीच वस्तुओं और सेवाओं के आयात निर्यात पर सीमा शुल्क, नियामक कानून, सब्सिडी और कोटा आदि को सरल बनाया जाता है। ये कथन सत्य है अथवा असत्य? तो सही उत्तर है बच्चों, ये कथन सत्य है। मुक्त व्यापार या स्वतंत्र व्यापार वो होता है जिसमें दो देशों के बीच जो व्यापार होता है या दो से अधिक देशों के बीच जो व्यापार होता है, वस्तुओं और सेवाओं का आयात और निर्यात जो होता है, उस पर जो सीमा शुल्क होता है, नियामक कानून होते हैं, जो सब्सिडी और कोटा दिया जाता है, उन पर उसको सरल बनाने का कार्य किया जाता है ताकि व्यापार में वृद्धि हो सके। प्रश्न सैंतालीस, विश्व व्यापार संगठन देशों की पहल पर शुरू हुआ था। विश्व व्यापार संगठन का ध्येय है विश्व व्यापार संगठन सभी देशों के लिए से संबंधित नियम बनाता है और देखता है कि व्यवहार में देशों के बीच व्यापार नहीं है। विकासशील देश जैसे भारत डैश डैश है, जबकि अधिकांश स्थितियों में विकसित देशों ने अपने उत्पादकों को संरक्षण देना जारी रखा है। आपको ये ब्लैंक्स भरने हैं, जितने भी डैश डैश दिए हुए हैं उन सभी को भरना है। आप सोच लें जल्दी से इसका उत्तर। मैं बता देता हूं उत्तर। पहला, विश्व व्यापार संगठन विकसित देशों की पहल पर शुरू हुआ था। विश्व व्यापार संगठन का ध्येय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को उदार बनाना है। विश्व व्यापार संगठन सभी देशों के लिए अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से संबंधित नियम बनाता है और देखता है कि नियमों का पालन हो। व्यवहार में देशों के बीच व्यापार मुक्त या स्वतंत्र नहीं है। विकासशील देश जैसे भारत ने व्यापार अवरोधकों को हटा दिया है, जबकि अधिकांश स्थितियों में विकसित देशों ने अपने उत्पादकों को संरक्षण देना जारी रखा है। तो ये उत्तर आप देख लें इसको। प्रश्न 48, जब सभी देश बिना व्यापार अवरोधकों के और डब्ल्यूटीओ द्वारा निर्धारित नियमों का पालन करते हुए समानता के साथ व्यापार करते हैं तो उसे मुक्त और न्याय संगत व्यापार कहा जाता है। ये कथन असत्य है अथवा सत्य है? सही उत्तर है सत्य है ये कथन। जब सभी देश बिना व्यापार अवरोधकों के और जो डब्ल्यूटीओ ने जो नियम बनाए हैं विश्व व्यापार के, उनका समानता के साथ पालन करते हुए व्यापार करते हैं तो उसे ही न्याय संगत व्यापार या मुक्त व्यापार कहा जाता है। मुक्त और न्याय संगत व्यापार उसे कहा जाएगा। प्रश्न उनचास, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? पहला, ऐसा क्षेत्र जिसमें विश्व स्तरीय सुविधाएं बिजली, पानी, सड़क, परिवहन, भंडारण, मनोरंजन और शैक्षिक सुविधाएं हों उसे विशिष्ट आर्थिक क्षेत्र कहते हैं। दूसरा, विशिष्ट आर्थिक क्षेत्र में उत्पादन इकाइयां स्थापित करने वाली कंपनियों को आरंभिक या प्रारंभिक पांच वर्षों तक किसी प्रकार का कोई कर या टैक्स नहीं देना पड़ता। ऑप्शन ए केवल कथन वन सही है, बी कथन दो सही है, सी कथन एक और कथन दो दोनों सही है, अथवा डी कोई नहीं। तो सही उत्तर है बच्चों दोनों ही कथन सही हैं। ये विशिष्ट आर्थिक क्षेत्र के संबंध में ये दोनों ही कथन सही हैं। विशिष्ट आर्थिक क्षेत्र ऐसा क्षेत्र होता है जहां ये सारी सुविधाएं मिलती हैं ताकि इंडस्ट्री पनप सके, उद्योग धंधे पनप सके। उद्योग धंधों का विकास करने के लिए सरकारों के द्वारा ये सारी सुविधाएं दी जाती हैं। प्रश्न पचास, एसईजेड की फुल फॉर्म बताइए। A special economic zone, B special elementary zone, C special e market zone, D special email zone. तो सही उत्तर है स्पेशल इकोनॉमिक जोन, जिसे हम हिंदी में विशिष्ट आर्थिक क्षेत्र कहते हैं, यही एसईजेड है। प्रश्न इक्यावन, श्रम कानून में लचीलापन, इससे क्या अभिप्राय है? ए कंपनियां श्रमिकों को अस्थायी रोजगार दे सके, बी श्रमिकों से अधिक घंटे तक काम लिया जा सके, सी कम मजदूरी पर अधिक समय तक काम करवा सके, या डी उपयुक्त सभी। तो सही उत्तर है उपयुक्त सभी। श्रम कानून में लचीलेपन से उद्योग धंधों को फायदा होता है क्योंकि वो कंपनियां श्रमिकों को क्या कॉन्ट्रैक्ट पे काम लगा लेती हैं, जब प्रोडक्शन ज्यादा करना होता है तो वो रोजगार बढ़ा देती हैं, और जब किसी कारणवश उनकी चीजों की मांग कम हो जाती है तो लोगों को नौकरी से निकाल देते हैं।
श्रमिकों से ज्यादा घंटे काम भी करवाया जा सकता है, जैसे पांच बज गए शाम के, लेकिन साढ़े पांच छह बजे तक काम करवा लेते हैं, सात बजे तक भी करवा लेते हैं। कम मजदूरी पर ज्यादा काम करवा पाते हैं, तो इससे क्या है, उद्योग धंधों की लागत घट जाती है उत्पादन की, जिससे क्या होता है वो ज्यादा प्रोडक्शन करते हैं और ज्यादा रोजगार भी देते हैं, इसका इंपैक्ट ये होता है। प्रश्न बावन, वैश्वीकरण का लाभ कौन सा नहीं है? ए, नवीन तकनीकों का आगमन, बी, लोगों के जीवन स्तर में वृद्धि, सी, विदेशी निवेश में वृद्धि, डी, रोजगार के अवसर में वृद्धि। सही उत्तर है विदेशी व्यापार में वृद्धि। देखो इसमें ऑप्शन मैंने ज्यादा दिए हैं, आप इन सभी ऑप्शंस को देखें पहले। या राष्ट्रीय आय में वृद्धि और वस्तुओं की गुणवत्ता और विकल्पों में कमी। तो वैश्वीकरण का लाभ इनमें से कौन सा नहीं है बच्चों? ये जी, जो कि मैंने पहले ही उत्तर के यहाँ करेक्ट आ गया था ऑप्शन, वस्तुओं की गुणवत्ता और विकल्पों में कमी, ये वैश्वीकरण का लाभ नहीं, ठीक है ना। तो ये सब वैश्वीकरण के लाभ है। आपसे पूछा जाए वैश्वीकरण से क्या लाभ हुआ, तो नई टेक्नोलॉजी आई है, लोगों के जीवन स्तर में भी सुधार हुआ है, है ना, विदेशी निवेश भी भारत में बहुत सारा आया है, रोजगार के अवसर में वृद्धि हुई है। क्यों? क्योंकि अलग अलग कंपनियां आई हैं विदेशों से, विदेश के व्यापार में वृद्धि हुई है, भारत की राष्ट्रीय आय में भी वृद्धि हुई है। तो ये वैश्वीकरण के सब लाभ है, ठीक है ना। और ये कथन गलत है कि वस्तु की गुणवत्ता और विकल्पों में कमी हुई है। प्रश्न तिरपन, इनमें से कौन सी भारतीय बहुराष्ट्रीय कंपनी नहीं है? A Tata Motors, B Infosys, C Ranbaxy, D Ford Motors. सही उत्तर है फोर्ड मोटर्स भारतीय बहुराष्ट्रीय कंपनी नहीं है, जबकि टाटा मोटर्स, इंफोसिस और रैनबैक्सी तीनों भारत की बहुराष्ट्रीय कंपनियां हैं। प्रश्न चौवन, इनमें से कौन सी बहुरा-, भारतीय बहुराष्ट्रीय कंपनी नहीं है? A Asian Paints, B Sundaram Fasteners, C Ranbaxy या डी सैमसंग। तो सही उत्तर है सैमसंग भारत की नहीं है, बाकी ये तीनों ही भारत की बहुराष्ट्रीय कंपनियां हैं। प्रश्न पचपन, वैश्वीकरण से सबसे अधिक नुकसान किसे हुआ है? ए छोटे उत्पादक को, बी बड़े उत्पादक को, सी उपभोक्ता को, डी जनता को। तो सबसे ज्यादा नुकसान किसे हुआ है? छोटे उत्पादकों को। वैश्वीकरण से सबसे ज्यादा नुकसान छोटे उत्पादकों को हुआ है, क्योंकि बड़ी कंपनियों के आने से जो छोटे-छोटे कुटीर उद्योग चलाते हैं लोग, छोटे-छोटे उद्योग धंधे चलाते हैं, उनको नुकसान हुआ है, क्योंकि उनकी उत्पादन लागत ज्यादा होती है, जिस कारण से उनको नुकसान हुआ। प्रश्न छप्पन, कृषि के बाद सबसे ज्यादा श्रमिक कहाँ कार्यरत हैं? ए बड़े उद्योगों में, बी लघु उद्योगों में, सी मछली पालन में या डी कोई नहीं। तो सही उत्तर है लघु उद्योगों में। लगभग दो करोड़ लोग लघु उद्योगों में कार्यरत हैं।
प्रश्न सत्तावन, दो दशक पहले की तुलना में भारतीय खरीदारों के पास वस्तुओं के अधिक विकल्प हैं। मैं इसके उत्तर बताता चलता हूं, आप इस प्रश्न को पढ़ लेना, ठीक है। मैं डायरेक्ट उत्तर बताता चल रहा हूं आगे। दो दशक पहले की तुलना में भारतीय खरीदारों के पास वस्तुओं के अधिक विकल्प हैं। यह वैश्वीकरण की प्रक्रिया से नजदीक से जुड़ा हुआ है और अनेक दूसरे देशों में उत्पादित वस्तुओं को भारत के बाजारों में बेचा जा रहा है। इसका अर्थ यह है कि अन्य देशों के साथ विदेशी व्यापार बढ़ रहा है। इससे भी आगे भारत में बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा उत्पादित ब्रांडों की बढ़ती संख्या हम बाजारों में देखते हैं। बहुराष्ट्रीय कंपनियां भारत में निवेश कर रही हैं क्योंकि यहाँ पर बड़ा बाजार, सस्ते श्रमिक व अन्य संसाधन उपलब्ध हैं, जबकि बाजार में उपभोक्ताओं के लिए अधिक विकल्प हैं। इसलिए बढ़ते विदेशी व्यापार और विदेशी निवेश का प्रभाव का अर्थ है उत्पादकों के बीच अधिकतम प्रतिस्पर्धा होना। तो ये पूरा उत्तर आपने देख लिया। आगे बढ़ते हैं। प्रश्न अट्ठावन, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। आप प्रश्न पढ़ें, मैं ऑप्शन बताता हूं जब तक। ऑप्शन ए ये है, बी ये है, सी ये है और डी ये है। आप इनमें से उत्तर को जल्दी से चुनें, फिर मैं आपको एक एक करके प्रश्न के उत्तर बताते जाऊंगा। सही उत्तर है बच्चों सी। तो देखते हैं, पहले का बी सही है। बहुराष्ट्रीय कंपनियां छोटे उत्पादकों से सस्ते दरों पर खरीदती हैं, कपड़ा, जूते, चप्पल और खेल के सामान को खरीदती है। फिर दूसरे का ई, आयात पर कर और कोटा का उपयोग व्यापार नियमन के लिए किया जाता है, व्यापार अवरोधक के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। फिर तीसरे का डी है, विदेशों में निवेश करने वाली भारतीय कंपनियां टाटा मोटर्स, इंफोसिस और रैनबैक्सी हैं। चौथे का सी है, आईटी ने, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने सेवाओं के उत्पादन के प्रसार में सहायता की है। किसकी सेवाओं के उत्पाद प्रसार में सहायता की है? कॉल सेंटर की। और पांचवे का है ए, अनेक बहुराष्ट्रीय कंपनियों ने उत्पादन करने के लिए निवेश किसमें किया है? मोटर गाड़ियों में। तो सही उत्तर आपने देख लिया, ऑप्शन सी हमारा सही है। प्रश्न उनसठ, सही विकल्प का चयन कीजिए। तो सही विकल्प का चयन करते हैं। वैश्वीकरण के विगत दो दशकों में द्रुत आवागमन देखा गया है। एक, देशों के बीच वस्तुओं और सेवाओं और लोगों का। दो, देशों के बीच वस्तुओं, सेवाओं और निवेशों का। तीन, देशों के बीच वस्तुओं, निवेशों और लोगों का। तो सही उत्तर देखते हैं हम। केवल वन सही है, केवल दो सही है, केवल तीन सही है, या उपयुक्त में से कोई भी सही नहीं है। तो सही उत्तर है बच्चों दूसरा कथन सही है इसका, वैश्वीकरण ने विगत दो दशकों में द्रुत आवागमन किसमें देखा गया है? देशों के बीच वस्तुओं में, सेवाओं में और निवेशों का द्रुत आवागमन देखा गया है, यानी कि आना जाना देखा गया है। प्रश्न साठ, सही विकल्प का चयन कीजिए। विश्व के देशों में बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा निवेश का सबसे अधिक सामान्य मार्ग कौन सा है? पहला, नए कारखानों की स्थापना। दूसरा, स्थानीय कंपनियों को खरीद लेना। तीसरा, स्थानीय कंपनियों से साझेदारी करना। तो सही उत्तर देखते हैं, केवल वन सही है, केवल टू सही है, केवल थ्री सही है या केवल उपयुक्त में से कोई नहीं। तो सही उत्तर है बच्चों केवल दो सही। ये आपके एनसीईआरटी में ही है इस प्रश्न का उत्तर। गूगल पर कुछ लोगों ने इसके उत्तर गलत दे रखे हैं, आप उनके भ्रम में नहीं आए। सही उत्तर है स्थानीय कंपनियों को खरीद लेना ही बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा निवेश का सबसे अधिक सामान्य मार्ग है। प्रश्न इकसठ, सही विकल्प का चयन कीजिए। वैश्वीकरण ने जीवन स्तर के सुधार में सहायता पहुंचाई है। पहला, सभी लोगों के। दूसरा, विकसित देशों के लोगों के। तीसरा, विकसित देशों के श्रमिकों के। तो सही उत्तर है केवल वन सही, केवल टू सही, केवल थ्री सही या उपयुक्त में से कोई भी सही नहीं है। सही उत्तर है दूसरा कथन सही है, विकसित देशों के लोगों में। हमें तीन में से एक चुनना था, तो वैश्वीकरण ने जीवन स्तर के सुधार में किसके सहायता पहुंचाई है? विकसित देशों के लोगों के जीवन स्तर में सुधार में सहायता पहुंचाई है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न बासठ, विश्व बैंक अन, का अन्य नाम क्या है? विश्व बैंक का A FBI, B RBI, C MNC या डी आईबीआरडी। विश्व बैंक को ही अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो सही उत्तर है बच्चों डी आईबीआरडी। इसकी फुल फॉर्म क्या है आईबीआरडी की? देखिए, International Bank for Reconstruction and Development, ये इसकी फुल फॉर्म है। बच्चों ये हमारे बासठ प्रश्न हो गए हैं। उम्मीद है आपको ये अच्छे लगे होंगे। मेरे चैनल पर आपको कक्षा नौ, दस, ग्यारह, बारह के अर्थशास्त्र के बहुत सारे वीडियो देखने को मिलेंगे। कक्षा 10 के अभी तक जितने भी चैप्टर्स थे, पहला, दूसरा, तीसरा, उनके एमसीक्यू मैंने ऑलरेडी डाल दिए हैं। और जल्दी ही मैं राजनीति विज्ञान, जिसे आप Civics या रा, लोकतांत्रिक राजनीति के नाम से जानते हैं, उसके भी एमसीक्यू आपको देखने को मिलेंगे। आप इन प्रश्नों को जरूर करें जिससे आपका बोर्ड का मार्क्स का अच्छा रहे पैमाना और आप एक अच्छे प्रश्नों को सॉल्व कर पाए। आज के लिए काफी इतना। मेरे चैनल को Subscribe जरूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।